गुडिवीन अब्डिवान वेलेगम पर माई चानल परवी पाथ शाला आज हम लोग नॉर्मन प्रोबाबिलिटी कर परेंगे जिसके लिए आप लोग बहुत दिन बेट कर लोगे कि नॉर्मन प्रोबाबिलिटी कर लोगे कि अमेरिका से उनको कैसे सॉल करते हैं क्या उनका आप करें हम लोगों इंपने हर एक बेश को कवर कर लिया भी इन देसेंश गया किया बैस इंदेसेंश कर आपेंस कि हम लोगों ने हमी मिल निकालना इक निकाल आपपा सेख लिया बैस इंदेसेंशन क dividing कर एनगा अब किया है, अगर कही M लिखा है, तो क्या है, skewness, kule motivate what are you doing? काउन साव्ममेंट यूज करते हैं? काउन साववममेंट यूज करते हैं? अब कहो हमसे कितना भी घुमांके पूछे गा, पुछ भी जिरनल्डा हम ग comparative हम इतना खुछ जो हम गलत नहीं करने हैं, तो आज हम लोग जो है नॉर्मल प्रॉबाइबिलिटी कर परेंगे फ्रेंड्स इसमें सब कुछ मैं आप मुते हैं उत्ता हूँदी कि कब-कब हम लोग नॉर्मल प्रॉबाइबिलिटी करते हैं साड़ा एप्लिकेशन में हर कुछ बता हूँ ठीक है इसलिए एंशन नहीं लेना है हो सकता है स्टार्टिंग में मैं कुछ भी हो आपको समझ भी नहीं है बढ़ आपको पता है कि आगे दिए दिए इस्प्लानेशन को मैं रपीट करते चलती हूँ तो फिर वह आपको क्लियर हो जाता है ठीक है हम रशुरू करते है रहेगी है सब कोई ओके चल तो नॉर्मल प्रोबाइबलीटी कर्व जो है वो किस पर बेस्ट है प्रोबाइबलीटी पर बेस्ट है और साथ ही साथ हम जानते है कि प्रोबाइबलीटी का मतलब क्या है प्रोबाइबलीटी का मतलब है कि गिवेंट इवेंट जो भी इवेंट दिया हुआ है उसका फ्रिक्वेंसी क्य हमारा इवेंट का जो वह एफेक्ट है आप करें रिफेक्ट चीक है हिंदी में इसको क्या बोलते हैं सामान्य संभावना वक्ष समान्य संभावना वक्ष अगर हम यह बात करें समान्य संभावना वक्ष का तो हमनों जानते हैं कि जो यह नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन है यानि जो जो भी जो घटना होने वाली तो उसकी संभावना क्या है ठीक है जैसे समान्य संभावना वक्ष का एक ऐसा सिध्धान्तिक आदर्ष एवं गनीतिय वक्ष है जिसके प्रप्तांक मध्यमान के दोनों और एकदम समान्य रूप से विद्धित होता है यानि कह रहा है समान्य रूप से कहने का देंसे कि मध्यान एनिमीन जो बीच में इकालते हैं इसके दोनों और के बीच में जो है वो इकवल डिस्टिबिशन होता है इधर भी 50% इधर भी 50% अगर हम 100% ले रहे हैं तो ठीक है या तो टेल आएगा या तो हेड आएगा तो च थांस क्या है एक बटा 2 ही होगा एक ही च राइगा दूसी च होता है या फे कोई पूछे होगा है थरी स्कॉर्ट या मिदी टीन दीखे वह उसका चांस कितना है तो हम जानते कि डास में जोड़ल 6 च च श च च प़्ुशन हो संभावना जो हम लें कालते हैं कि यह संभावना है कि भी तीन जो है वह एक बटा छे बार में किसी भी टाइम पर वो आ सकता है और जब भी कोई अब्जर्बेशन जो है वो कनफर्म करेगा मैथनेमाटिक कनफर्म यानि करी इती है वाग तुसको आम बेल सेप्ड कर्व में रिप्रियन करते है इस करेक्ट्रिस्टिक के साथ जहाँ पर मीडियन मोड हमारे का ओंगे यहाँ पर होंगे और तो यह कर्व है वो क्या होगा हमारा वो इस तरह से होगा इधर माइनस इंफिनिटी तक जाएगा वो और प्लस इंपिनिटी तक जाएगा आपको बहुत अच्छे से देखनो फ्रेंस यह जो लाइन है वह इस लाइन सा सता हुआ नहीं है यह भी इसके पूछता है कभी-कभी यह देखनो इसके लिए टर्म यूज के अदर्त है इसको लोग आके देखेंगे यानि यानि जो सम्भावना वक्र कहें वह मद्धे वाले भाग तो नौन इंड है वह क्या हूता है बहुता है चिक है? तो देको यहाँ पहला point यह लिखा है कि curve जो है वो symmetrical होता है around its vertical axis चिक है? around its vertical axis it implies that the size, shape and slope of the curve on one side of the curve is identical to that on the other side of the curve यानि एक curve का जो एक side है वो दूसरी side भी क्या होता है identical होता है, चिक है? फिर दूसरा क्या बोल रहा है? value of mean, mode and median computed for a distribution किसी भी distribution क्लेट हो, अगर आप mean, median and mode निकालते हैं तो यह skirt में हमेशा coincide होगा और same value रखेगा ठीक है? यानि समाने संभावना वक्र में केंद्रिय प्रवृति यानि केंद्रिय प्रवृति क्या? central tendency जो है वो हमारा ठीक है? central tendency जो है वो क्या होगा? central tendency हमारा यानि मध्यमान, मध्यांक और बहुलांक के मान क्या होते है समान होते हैं तथा वक्र के यानि ये जो कर्व है उसने कहां पे होगे? middle में होगे मध्य बिंदू पर स्थित होते है अभी तक हम लोग दो इसके specialities देखें कि सिम्मेट्रिकल होते हैं दोनों साइड में चीक है इसलिए well shaped होते है दूसरा देखें कि जो भी केंद्री प्रवित यानि जो central tendency समान होगे same value होगे और वक्र के medium मध्य विंदू पर होगे को inside करेंग पीशा चलते हैं height of the vertical line अगर हम height की बात करें vertical line की called ordinate is maximum at the mean and in the unit normal curve is equal to 0.3989 यानि सम्माने संभावना वक्र में मध्यमान बिंदू परष्थित कोटी की उचाई यानि जो यह हम लोग देख रहे थे इसमें तो यह उचाई था यह उचाई ठीक है कोटी की जो उचाई है वो अधिक्तम होती है तता यह अब्कुल आवरितियों की जो total है तो यह बस मैं बता रहे हूँ ठीक है फिर next जो है अगर हम बात करें कि the curve has no boundaries बहुत very very important point curve has no boundaries in either direction for the curve never touches the best line no matter how far it is extended that is the curve is asymptotic important term है यह पूंचावा है यह syntoptoptic exchange from minus infinity to plus infinity ठीक है यानि वो रहे कि समालने समालना वक्री की जो रेखाए है दोनो अंतिम छोड़ो यानि ends पर अगर हम इस figure को देखे है तो दोनो अंतिम छोड़ो यहाँ पर यानि end पर x-axis x-axis यह जो x-axis है को ना तो इस पर्ष करती है और ना ही x-axis के समालना अंतर होती है ठीक है यह धारना इस वक्र में अनंत तक बनी रहती है यानि यह जो है इंफिनिटी तक बनी रहती है अनंत तक minus infinity से plus infinity रहती है यानि कि अगर हम बनाए कर तो यह तो मेरा touch हो गया touch नहीं होता है ठीक है लेकर हम curve बनाए तो यह इस तरह से touch नहीं करेगा ठीक है और इसी को अब लोग बोलते है अधिक है next जो point है इस normal probability curve का वो क्या है कि the data cluster around the moon यानि कि जो data है यानि जो भी हमारा अभृतिया है वो मद्धे वाले बात में क्या होती है अधिक्तम होती है the percentage in a given standard deviation यानि जैसे मेन से बीच मद्धे से जैसे जैसे दाई और और बाई और बरते हैं यानि कि right side और left side बरते हैं तो अभृतियों का आकार even the star आकार और साती साथ जो फैलाव है वो भी क्या होने लगता है धीरे-धीरे कम होता चला जाता है जैसे यानि कि standard deviation is greatest around the moon and decreases as one moves away from the moon ठीक्या है और धीरे-धीरे क्या होता है कम होता चला जाता और जो सीरे है यानि जो end है यह यहाँ पर कहा हो जाता new term हो जाता है तो clear है यह तीन चार जो characteristic है हमको याज रखना है NPC का fence important है paper 1 में आया हुआ है asymptotic term अब जैसे इसको समझते है पहले सबसे पहले क्या पहले कि जो mean है वहाँ पर data cluster होगा तो देखो कितना सारा data है मर्दय में होगा इधर का half portion होगा तो देखो यह 34.13 है यह 34.13 है यह 34.59 है यह 2.15 है यह 0.13 है यह 0.13 है तो यह क्या है फिर हम लोग क्या देखे कि यह जो height है वह सबसे maximum height होगा यह वाला जो कि 0.3989 के ब्रावर होगा फिर हम लोग परहें कि जो x-axis सीरा जा रहा है यानि end जा रहा है वह touch नहीं करता है तो यह कैसा होता है asymptotic होता है फिर हम लोग क्या देखे कि जैसे जैसे इधर के बढ़ेंगे मीन से इधर इधर बढ़ेंगे तो जो data है जो value है वह क्या होगा तो देखो यह 34.3 है फिर और बढ़े तो 13.59 आ गया और बढ़े तो 2.5 1.5 बढ़े और बढ़े तो 0.13 हो गया clear है तो यह हमारा क्या है जो data है कैसा होगा घट का चला जाएगा और जो सम्भाब न यानि सम्मानिय वक्र है सम्मानिय सम्भाब न यानि नॉर्म प्रभाबटी कर जह है उसको x-axis में जो मानदck विचलर होता यानि, जो standard deviation इसको कितने भाग में विभाजित क्या जाता है? 6 भाग में तो 3 भाग इधर और 3 भाग इधर है 6 भाग में विभाजित क्या जाता है ठीक है मद्वन बिटुसे यानि mean point से पीन भाग दाई औरks याता है difference है जाब वो किस ताओ में होता है वो इस तरीके से होता है कि यानि mean से इधर बन प्लस one degree deviation mean से यह प्लस two और mean से यह प्लस three और इधर भी वही mean से minus one mean से minus two और mean से minus three होता है ठीक है और यह तो हम लोग देखी लिए कि दोनों और जो समाने विभाट पे वो क्या होता है 50-50% होता है 50% इधर 50% इधर आप इसको एड़ करेंगो तो 50 के अपराउप्स है जाएगा तो देखो 30, 10, 40 और 4, 37, 48, 49, यह 13, 13, 26 और यह जोड़ेंगे तो हमको लगभग किसके अराउंड हो जाएगा 50% के अराउंड हो जाएगा यह जोड़ेंगे 50% इधर और 50% इधर होता है अभी हम लोग सिर्फ बेसिक समझ रहे हैं आगे हम लोग और देखेंगे यह ब्लाज पीले हैं आगे हम जूक भीछेज़र से लोग जाएगा आपनर देखेंगे किसके आगे तो आद एको fence यहां लिखा है प्लस 1 सिग्मा प्लस 2 सिग्मा प्लस 3 सिग्मा प्लस 4 माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3 6-6 भाग में हही होता है यह एक्ष्टर दिया वाब 3 सिग्मा तक ही होता है यह यहाँ पर यह वाला डाइराम है छोड़े, इसको बदेखोई मत वाला कान सी चुझाओ, इसे में आओ, चीक है, तो मैं इसको हटा जोगी भाले, ठीक है, देखुँ यहाँ पे, प्लस बन, प्लस टू, प्लस ट्री है, तो मीन से, जब हम, प्लस वन देवेशन तक जाते हैं, ठीक है, एम से प्लस वन देवेशन तक जाते हैं, तो वो हम पो 34.13 परसंट डिनोट करता हैं, ठीक है, यानि टोटल का यह 34.13 पार्ट है मीन से जब हम प्लस यानि 1 सिग्मा से प्लस 2 सिग्मा जाते हैं तो वो सिफ 13.59 डिनोड करता है और जब 2 सिग्मा से 3 स्टांडर डिवेशन जाते हैं तो यह हमको 2.15 और यह 3 सिग्मा स्टांडर डिवेशन जो है वो 0.13 होता है यानि 1 स्टांडर डिवेशन मीन से इतना मीन से टू है 13.59 ठीक है मीन से 2.59 और अफिर इधर जो है 0.13 होता है वही चीज इधर भी है बस वैल्यू किसमे हो जाता है माइनस हो जाता है और यह जो है अगर हम इस तूनों को मिला के देखें कि मीन से 1 और माइनस 1 के बीची है यानि प्लस 1 से माइनस 1 की दूरी कितना है तो 68.26% प्लस 2 से माइनस 2 की दूरी कितना है तो 95.44% आप एड करोगे तो अपने आप दिखेगा 34.13 और 34.13 तो जोडएंगे तो 68.26 आएगा इसको भी आड करो इसको भी आड करो इसको भी आड करो तो 95.44% आएगा और जब इन सब को आड कर देंगे तो 99.7% पूर आएगा ठीक है तो यह सारा हमारा वैल्यों जिसको कि हमको याद करना है ठीक है अभी आगे दिखाएंगे हम तो मैं लिखाएंगे मीन से प्लस माइनस बन सिग्मा तक जाएंगे तो वैल्यों कितना होगा 34 पॉइंट लिए वैल्यों याद रतना है परसेंटेज एरिया यानि हमारे जो मीन के अराउंट जो परसेंटेज एरिया वह कितना होना चाहिए जब प्लस बन से प्लस टू जाते है तो कितना है 13.59 और जब प्लस टू से प्लस माइनस ट्री जाते है तो 2.15 ठीक है और यह data कभी true होगा जब normal distribution होगा और अगर हम बोल रहे हैं कि एक standard deviation के 68.26 अगर हम बोले 2 standard deviation के बीच में कितना data fall होता है तो वह कितना होगा 95.44 ठीक है तो वही लिखा है 95.44 कितना 2 standard deviation के बीच में और 99.744 हो तो 3 standard deviation के बीच में यह data fall होता है जो कि हमको याग रखना है और इसको हम लग एक principal rule भी बोलते है वो principal rule क्या है 68.95.99.7 यह percent rule इसको बोलते है जो कि हमारे 1,2,3 data standard deviation को बताता है approximate यह है 1 के लिए 68 approximate value यह हो है 2 के लिए 95 और 3 के लिए 99.7 percent rule यह हो है तो clear है यानि कि अगर हम बोले अगर हमारे पास graph है इस तरीके से और अगर हम कहरे है कि plus one standard deviation mean है और यह कहरे है कि plus one standard deviation है तो हम बोले कि mean से one के बीच में कितना data fall कर रहा है तो वो कितना होगा 34.13 अगर हम बोले कि first standard deviation में कितना data fall करता है तो first में plus one भी आगा और minus one भी आएगा minus one भी आगा और plus one भी आगा तो कितना होगा total हमारा 68.44 जो भी है ठीक है वो data value आएगा ठीक है अभी बस यह basic हम दो समझते है normal probability अभी हम लोग कैसे work करेगा यह चीज यह सीखेंगे work कैसे करेगा तो यह data को remember करने का है तो यह हमको remember करना होगा ठीक है तो यह data अब लबने में बना लोगे याद रखोगे कि जब भी 2 पे 1 से 2 के पीच में इतना है 2 से 3 के पीच में 2.15 ठीक है अब हम लोग जो है इसका application देखेंगे अब जो हम लोग main जो concept उसमें इंटर करेंगे कि normal curve का application क्या होता है ठीक है यानि कि समालने समामना work करें हम लोग क्या क्या उप्योग कर सकते हैं तो सबसे पहला कहा पर education अरिस सबत्त पर जो है जो है जो है जो है जो है कितना परसेंट बच्चे जो है वो असी मार्स में फॉल कर रहा है कितना परसेंट बच्चे हैं जो 70 के उपर कर रहा हैं कितना परसेंट बच्चेंट आपको numerical आता है तो फूसता है कि 80 मांक्स बच्चे कितने होंगे 70 मांक्स बच्चे कितने होंगे यानि अब उसको आम लोग normal probability से solve कर सकते हैं दूसरा percentage of the total area included between the mean and given सिखेंगे मैंने बेसिक बता दिया कैसे करते हैं और इस बेसिक में लोग को अफकोर स्टांडर्ड डिमिशन का जरत परेगा मीन का जरत परेगा जो कि सीख चुके हैं अब यह भी सीखें किसके साथ हैं को नॉर्मल प्रॉप्याबिलिटी का यूज करना होगा तभी हम परसें स्टैंगें के साथ यूबिलिटी कैस लोग कर तक टो यूज कर रहा है उसके बीच तो पहला एप्लिकेशन ये हैं ठीक है यानी कि जो भी दियेवी सीमाओं हैं या मद्द प्रतांटों का प्रतीशत ज्यान कर सकते हैं परसेंटेज ग्राफं ग्लान कर सकते हैं फिर साथिस समाने वित्रन में यानि जो equal distribution है उसमें विभीन प्रतीशतों को कि यह मद्ध है यानि different different जो percentage है उनके बीच में प्राप्तांकों की सीमा यानि किस एरिया में fall कर रहा है ये भी हम यार कर सकते हैं दूसरा बोला है normal curve we use to convert a raw score into standard score फ्रेंट कली हम लोग सीखे है न कि raw score और standard score का तो हम लोग यह भी याज सिखेंगे कि raw score को convert करने में help करता है standard score में यानि raw score यानि हमको सिंपर को माहल पिया है 50 इसको हमको standard score में help करता है convert करने में जैसे example दिया अग्गे एक student है उसको 50 का score भिला इनना achievement test in mathematics which are administered to random sample of 300 student हमको number of N दिया हुआ है कितना 300 student raw score यानि X दिया हुआ है कितना 50 the mean and standard deviation of test score assumed to be normally distributed माना जाना है कि जो mean है यानि कि मद्यां को standard deviation यानि माना क्विचलन है वो कितना है mean है M 60 और deviation कितना है 6 standard deviation कितना हमको 6 sigma तो पूरे standard score और sigma score क्या हुआ students कली हम रुख ठीक है Z कैसे निकालते है standard score हमारा Z ही है जभी हमको X दिया हुआ हो mean दिया हुआ हो standard deviation दिया हुआ हो करते है Z score निकालते है तो Z कैसे निकालेंगे X-M X क्या है 50 raw score minus 60 हमारा mean divided by sigma यह sigma है तो कितना हुआ 6 हुआ sigma कितना दिया है 6 solve के तो कितना आगे है minus 1.67 यानि जो भी value है यानि हमको यह इंडिकेट करें कि जो 50 score था जो raw score 50 था उसके standard deviation कितना है 1.67 यानि अब हमारे graph में हम देखे कि 1.67 कहां पर लाई करता है ठीक है तो इसको अम लोग approximately कितना ले लेते हैं approach कर देते हैं तो अम लोग 2 ले लेते हैं 2 sigma यानि 2 sigma के पास value लाई करेगा तो हम लोग 2 sigma के पास जो that value है वो हम लोग 30 तो वो हमारा कितना होता है 13 point something होता है तो इसके हिसाफ से solve पिर करते हैं तो वो अम लोग कल देखेंगे सिर्फ यहाँ पर यह क्या समझें यह समझें कि दूसरा application में हम लोग यह समझें कि raw score को वो किसमें help करता है convert करने में standard score में यानि sigma में help करता है convert करने में ठीक है next हमको help करता है normal curve किसमें is useful in calculating the percentile rank of score percentile rank का मतलब कि यह भी अभी देखेंगे friends percentile rank का मतलब है कि हमारा score मालब हम बोले कि आप 80 percentile या आपके नीचे इतने बच्चे fall कर रहे आप यहाँ पर आपसे नीचे 80 percent बच्चे है आपका यह percentile है below दबताता है तो वह भी अभी पढ़ेंगे detail में percentile rank क्या होता है for normalizing and given frequency distribution the normal curve is used यानि हमारा अगर कोई frequency दिया वह उसको normalize करना है तो हम लोग उस वहाँ पर भी normal curve use करते हैं यानि हम लोग यह क्या देखें अगर आपसे numerical में बोलेगा कि आप बताओ कि 80 max वाले बच्चे कहां लाई करेंगे तो उसके लिए भी normal probability कर बोलेगे अगर हमको कोई raw score दिया हुआ है और बोलेगा कि standard score निकालो तो उसके लिए भी npc use करेंगे कोई बोलेगा कि इस standard score से हमको यह बताओ इसका percentile rank इतना है अब कितने percent below है उसके लिए भी npc use करेंगे यानि यह सारे numerical में आप लोग npc use करेंगे ठीक है तो यानि इस से रड़ जितना भी numerical आया हुगा है हमारे previous question में इसको हम लोग कल दी करेंगे ठीक है अब कितने percent distribution दोनों साइड बराबर होता है ठीक है इसमें छे से division में बाटा हुआ होता है mean से इधर 1 sigma तो mean से इधर minus 1 plus 2 minus 2 plus 3 minus 3 plus 1 के लिए mean से plus 1 के लिए 34.13 mean से plus 2 के लिए दोनों को जोडे तो 34 plus 13 यह वाला value होता है mean से plus 3 जोड़े तो यह 3 value होता है और अगर हम इधर भी जोड़े तो 3 का ऐसे अला होता है लेकिन अगर हम ऐसे जोड़े plus 1 से minus 1 तो 68.26 plus 2 से minus 2 तो 5.4 और plus 3 से minus 3 तो 99 इसको हम लोग principle rule के हिज़ाब से भी आप करते है 68, 95 और 99.7 इस तरह से ठीक है नहीं आप अब आप आप के बाके लोग यह थेंख़िए अब यह जोड़वी नोवी भी परहें जैड स्कोर, भाई जैड स्कोर है यह सब कैसे निकारेंगे और यह अनि रॉव स्कोर्स नोचनू कैसे से कनवर्ट करेंगे स्टांडर् स्कोर में तो जब भी हम कोई टेस्ट को अड्मिनिस्टर करेंगे on a sample of students drawn randomly from a population यानि जो हमारे population से randomly यानि रांडम वे में अचाना से चुना हुआ है तो score जो obtained होता है वो क्या कर रॉ होता है इस पर हम अभी तब कोई mathematical operations नहीं किये और जो भी raw score होता है वो हमारे लिए meaningful होता है काम के लिए नहीं होता है जैसे for example if someone told that your raw score यानि आपका aptitude score है वो कितना है 134 likewise how would you compare a score to a score of 119 यानि 134 से और 119 से क्या compare कर पाओ यानि यानि without भी ना इससे you obviously would not know how to interpret your raw score of 134 यानि आपको 134 स्कोर कैसे interpret करना आपको नहीं बता और इसी को interpret करने के लिए कैसे सही तरीके से report कर सते है जो standardized test होता है वो report करते है various measures of relative standing इसको क्या में relative positions कहते है यानि जो उनको information देता है कि हमारा score है वो किसके relation में कहां पर fall कर रहा है यानि हमारे data का distribution क्या है किसके relationship यानि जो भी raw score हम लेते हैं इसका कोई meaning नहीं इसको तभी meaning मिलेगा जब हम comparison करेंगे यानि तुलना करेंगे किसी reference group के साथ ठीक है और हम reference group बनाने के हम generally क्या use करते हैं कुछ measures use करते हैं जो कि हमारा पहला sigma score T score है T score होता है यह T score है और percentile हो रहा है इसी के basis पे हम लोग जो अपने raw score को क्या करते है compare करते हैं और meaning होते है clear हो गया तो raw score हमारा क्या है raw score जिसका कोई मतलब नहीं है यह data पच्चा जो भी sample एकपते हैं जो भी sample से यानि test लिए test से जो marks आगया वो हमारा data हो बट अब उस data को कैसे compare करना है क्या करना है उसके हमारा पास एक reference group होना चाहिए और उसी reference group को standardize करने के लिए यह सारा score देते अब एके करके तीनो score को संझे ले तो फ़रते पहले majors of relative standing यानि जब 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 ज़स term हो पढ़ने जारे है जिसके अंदर हम लोग यह तीनो पढ़ने वो क्या है तो major of relative standing या relative position वो जया करता है उसके इंफोर्मेशन देता है कि कि हमारा score है वो कहा fall कर रहा है किसी दूसरे score के term में यह हमको बताता है majors of relative standing दूसरा percentile rank बताता है जो कि हमको बताता है कि हमारा score है वो 100 के भाग में कितना में कैसे divided है और तीसरा है हमारा standard score जिसका मतलब है score कॉम convert करते हैं एक scale से दूसरे scale में ताकि हम उसका to have a particular mean and standard deviation ताकि हम उसका particular mean and standard deviation निकाल सके अब एक-ए करके हम सबस्ते है इसमतरा रहा जो Z score Z score क्या है Z score उतुम लोग sigma score भी कहते है sigma score जो है अपने में meaningful score है कब जब हम raw score को convert कर जाते हैं इसमें standard deviation से divide करते हुए sigma score में यानि जो भी हमारा raw score का deviation आएगा यानि x-m जो deviation के लिए x-i में उस करते हैं इसमें अगर हम लोग standard deviation sigma से divide कर देंगे तो जो हमारा score आएगा Z score आता है mean divided by standard deviation करेंगे तो हमारा Z score आ जाता है जो Z score है वहम को बताता है कि जो भी हमारा standard how many standard deviation of raw score is from the mean यानि हमारे mean से जो raw score of standard कितने standard deviation देवियेट कर रहा है यानि mean से plus 1 sigma जा रहा है या plus 2 sigma जा रहा है या minus 1 sigma जा रहा है ये वो बताता है यानि अगर raw score हमारा mean से कम है ठीक है अगर raw score हमारा mean से कम है तो जो हमारा Z score होता है वो हमेशा क्या होगा negative होगा लेकिन अगर raw score आ होगा ये point यार्ट रखने वाला है जैसे मान लो raw score 50 है mean 60 है और standard deviation 10 है तो बताओ इसका z score क्या होगा तो हमनों guessing करेंगे 50 deviation निकालेंगे 50-60 क्योंकि ये raw score था ये mean था और ये standard deviation 50-60 upon 10 करेंगे 50-60 upon 10 करते हैं तो कितना आएगा minus 10 upon 10 यानि minus 1 sigma तो हमको ये क्या बता रहा है mean से minus 1 की और हमारा deviation है और minus आया है raw score क्या है below the mean mean से कम है ये z score के आगे negative लेकिन वही अगर इसको 70 ये ले तब मेरा mean क्या आता plus 10 deviation भी क्या हो जाता plus 1 sigma raw score जब above the mean होगा positive होगा तो अब यहाँ पे देखो मैंने formula भी लिखा है और अभी हम लोगे question भी solve करें z score का मतलब क्या है raw score minus mean upon standard deviation याँ एक्स माइनस x-bar कीए mean को m भी आप ली सकतो हो वह कौन standard deviation आप देखो एक test आपके सामने एक दूसा test है दिया होगा है ये x score raw score है ये mean दिया होगा है और ये standard deviation दिया होगा है ठीक है और ये test 2 है उसका score दिया हुआ raw score ये mean और standard deviation गया है तो आप लोग इसका क्यासे convert करेंगे standard score में ले आते हैं यानि sigma score में ले आते हैं तो आप लोग इसका sigma score ले हैं क्या minus point one seven five और plus one point two zero यानि इसको बोले तो ये minus two हो गया अगर अगर एप्रॉक्स ले तो और ये जो हमारा plus one ही रह गया one point two है अगर five से उपर होता तो इसको आप लोग plus two कर सकते हैं यानि अगर मेरा decimal के बाद five से उपर कोई digit होगा तो हम उसको बदल देते हैं उसको उपर का number बदल देते one से two कर देते हैं लेकिन यहाँ one point two zero ही था one point two zero ही था यानि दोलों में raw score एक में क्या था 77 interest one में और sigma score कितना है minus one point seven indicate कर है कि 77 कितने standard deviation के लिए one point seven था यानि जो NPC था हमारा उसके किदर उसके किदर है raw score जो है mean से कितर है इधर है minus two के तरफ और score में 64 वाला raw score था उसमें कितना गटा था plus one point two zero जिसको की one मान रहे यानि हमारा mean से कितर है data plus one की तरफ है यानि standard deviation above the mean है एक में below the mean था और एक में above the mean था हम यह relate कर पाएं इस z score से आपको और भी चीज़े रिलेट करेंगे देखिए हमको z score में इसलिए convert करना परता है क्योंकि sigma scale पर जो mean है किज़ी पर distribution का उसको हम zero में बतलते हो standard deviation को one के बराबर आते thus a sigma score के useful in making realistic comparison of score और इसलिए हम realistic comparison कर पाते है चीज़े and thus provide a basis for equal weighting of the score और इसी हमको equal weighting provide करता है यानि हम mean को जो किसी भी distribution को हम कोशिस करते है कि इसको zero mean of any distribution वो कहां पर लेके जाए zero तक लेके जाए standard deviation जो है उसको one तक बड़ाबर करते है और इसी रियेड्रो है हम इसको use करते है Z score का जैसे अभ यहां पर एक देखो इस तरह का हमने वेरिकल आया हुआ भी है अभी समाझते है basics है फिर हम लोग कल में वेरिकल करेंगे कलिया लेक्स्ट है physics है physics में score आया है 50 and chemistry में 65 mean है 60 और इसमें mean कितना 92 highest possible score कितना हो रहा था 80 और 90 standard deviation कितना 10 और 9 अगर हम देखे तो raw score हमको कुछ नहीं बता रहा क्योंकि mean देखे तो mean बही जादा आ रहा है right जैसे देखो यहां पर it is evident that the mean of the two raw score obtained by the student in physics and chemistry would not provide a valid picture of the student performance कि mean जो है वो मोड हो रहा है in favor of chemistry test or in favor of physics test तो इसलिए हमको क्या करना पड़ा है हर एक test को किसमें convert करना होगा sigma score में z right यानि z में convert करने के लिए पहले हमको चेक करना होगा कि हमारा raw score कोलता है हमारा mean कोलता है तो of course हमारा raw score यह mean यह है और यह क्या है sigma है z निकाल सकते हैं तो अब आपनों calculate करो physics का z और chemistry का z कितना आएगा और जैसे ही raw score आजाएगा तो हम express कर सकते है scale में with a mean of 0 and a standard deviation of 1 यानि हम मानेंगे कि हमारा mean कितना तह 0 था और जो भी इसका z score आए वह 1 से कितनी दूर भागा यानि mean से कितनी दूर भागा है plus 1 भागा है, plus 2 भागा है, plus 3 भागा है तो वह हम पता कर सकते हैं तो calculate कर लो physics और chemistry का z score आप आप लो calculate कर लिए होगे तो देख physics का z score निकाले तो raw score minus mean 50 minus 60 upon 10 कितना है minus 1 sigma उसी तर से chemistry का z score निकाले minus 1 sigma हम को क्या बता रहा है mean हम क्या मानने थे 0 तो 0 से कितनी और किवे भागा है below the mean भागा है कितना below भागा है, minus 1 कि तरह मागा यानि standard deviation below the mean ठीक है दूसरा chemistry का z score निकाले तो कितना आया, minus 3 आया यानि यह भी minus आया यानि यह भी क्या वागा standard deviation below the mean है ठीक है? यानि हम देखे teacher और यह equally weighted बैसी दोनों को standard deviation convert करें तो conclude करी कि the performance of the student was fairly consistent that is one standard deviation below mean in physics and three standard deviation below mean in chemistry यानि हम यह decide कि कि भाई तो student का physics में score क्या था? mean से 1 नीचे था chemistry का score क्या था? mean से 3 नीचे था ठीक है? तो हम लोग jet score से यह बता कर सकते है कि वह mean से कितना दूर है या mean से कितना नीचे है ठीक है? अब कभी-कभी अब जैसे यह कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हमारा jet score है ठीक है? decimals और negatives में आता है जैसे भी हम लोग देख रहते है तो इस तर को avoid करने के लिए और नया standard score यूज करते है जिसको कि हम बोलते है T score और T score को हम कैसे express करते है 10 Z plus 50 समझे लोग फ्रेंट यह Z क्या है हमारा sigma score है माल लो हमको कहीं पे दिया हुआ है data में question में दिया है आपके पास mean दिया है raw score दिया है और standard deviation दिया है और कह रहा है इसका T score बताओ तो हम क्या करेंगे पहले इतने से क्या निकाल लेंगे जेड निकाल लेंगे जेड कैसे निकाल लेंगे अगेन raw score minus mean upon standard deviation जेड निकल गया अब जेड के value को हम यहां पे put कर देंगे T equals to 10 Z plus 50 कर देंगे हमारा T score निकल जाएगा तो यह भी एक निमेट का हमारे पास आया हुआ था तो लोग इसको भी अब सीख गया है तो इससे भी related questions इसको solve करेंगे कल के class में अब इससे बेसिक देख रहे है कि T कर भी उस करते जेड कर भी उस करते तो आप देखो फिजीस का T score निकाले कैसे पहले का Z आया हुआ था फिजीस में Z कितना आया था 20 यानि हम इन दोनों को अगर मेरे पास मालो ऐसे आका 40.23 तो हम राउंड आफ कर सकते थे बट यहां तो अरड़ी हमारे पास राउंडेड नमबर आया तो राउंडेड गोल नमबर आया तो जरूरी नहीं यह करने का तो T score student कितना हो गया 40 और 20 रिस्पेक्टिवली हो गया यानि कि T score है वो हमारा कितना आगया दोनों का 40 और 20 तो अग यह भी हमको बता रहा है कि अच्छा score किसमें है physics में है किसमें 40 है standard deviation से भी पता चलता था कि mean से बस minus वनी है तो इसने standard deviation पर physics का डाबा अप्छा था यानिमेश्टि के मुकाबले तो हम लोग Z score से भी पता करता है कि कौन बेस्ट था और यहाँ T score से भी पता करें तो आप समझगे Z score का भी उज़ करेंगे जब हमको raw score को किसमें बदलना हूं standard score में और अगर standard score decimal में आ गया तो इसी standard score को हम फिर किसमें बदल सकते हैं T में बदल सकते हैं अगर हमसे बोड़ रहा है 10 Z plus 50 करके ठीक है Next है हमारा percentile rank percentile rank का मतलब क्या है जब हम किसी भी distribution को 100 equal part में बाठते है percentile rank बोलता है कि the point below which a given percentage of scores falls यांगि किसी percentile के लिए जैसे आप लोग on academy का अगर आप लोग देखते होगे तो आप देखते होगे कि आपको दिखाता होगे इतना percentile इस तरगा graph आपको दिखाता है तो वह क्या है वह NPCA rectangular form में दिखाता है percentile rank तो वह क्या है हमारा बता रहा है तो उसमें हम लोग देखते हैं कि आपका score कितनों के ऊपर है यानि आपके नीचे कितने fall करते है जैसे अगर इतना 80 percentile यानि आपका percentile कितना है 80 और score कितना है 60 है यानि 80 percent of the score जो है वह below 60 है fall below 60 80 percent के जो बच्चे होगे 80 percent जो score है वह 60 marks के नीचे है यानि आपको 60 marks आया और percentile आपका 80 यानि इतने बच्चे जो है 80 percent score जो है वह 60 number से कम है उसी जास अगर 50th percentile है तो इसका मतलब 50 percent जो है वह इसके below है 50 percent score जो है आपके below fall कर रहा है यानि percentile rank हम को यह बताते कि मेरे नीचे कितने बच्चे है जैसे अगर मालो मेरा एनलेट के exam में 99 percentile आया है इसका मतलब मेरे नीचे 99 percent बच्चे है उनसे मैं 99 percent उपर हूँ यानि percentile rank कैसे interpret करते है score in a reference group एक reference group लेते हैं that fall below a particular raw score यानि जो भी हमारा raw score है उसके नीचे कितने fall कर रहा है यहां पर यह हमको help करता है individual को यह interpret करने में test score को दूसरे के scores के साथ जैसे आपका percentile होता है लिखता है कि topper से आप कितने percent below हो और average बच्चों से कितने percent above हो तो इस तरह से हमको बताता है या average आपसे कितने percent below है तो यह हमको बताता है percentile ठीक है The reference group is often referred to as the norm group or the standardization sample reference group का मतलब क्या है जिनको हम decide कि इनके साथ relate करेंगा आप मानलो आपका percentile कितना है तो उसके लिए उनी बच्चों को लग उनी reference group को पकड़ेंगे जो उन्होंने वह test दिया होगा तो यानि percentile group में क्या होता है percentile से हम देखते हमारे नीचे कितने बच्चे है इन्हें reference group क्या हो सकता है हमारे national sample हो सकता है children हो सकता है किसी particular age का सारे school हो सकते है district के कोई भी हो सकता है यानि gender rule की बात करेंगे तो percentile rank हम तब यूज करते है जब reference group बहुत बड़ा हो and representative of a group of interest to you यानि reference group बहुत बड़ा हो और आप जिसके लिए अपना rank को मेज़े करना चाहते है percentile देखना चाहते हो उसी interest का हो like NTA वाले जो है वह आपको percentile आपके education string के score पे निकालेंगे यह नहीं कि जो commerce के बच्चें उन से रिलेट करेंगे नहीं आपका interest education आपका marks education से रिलेट के जागा तो उसी interest में किया जागा और percentile में निकाला जागा क्योंकि group बड़ा है अब मालो हमको interpret करना है meaning of a score using a percentile rank जैसे Marlowe you made a raw score of 166 ठीक है 166 आपको score आया किसमे graduate record examination में GRE examination जो कि verbal reasoning test था ठीक है और इस score का जो percentile rank था वो 96 है इसका मतलब क्या है कि 96 percent of the individual जो है इस group में वो आपसे कम score किये ठीक है यानि आपका raw score कितना था 166 जिसका मतलब आपको percentile आया है 96 इसका मतलब आपसे नीचे 96 percent बच्चे है जिनको आपसे कम score आया है 166 से नीचे mark आया है दूसर एग्रामपल देखें तो बोल रहा है अगेन वालो आपको verbal score में 149 आया है इसका मतलब आपका percentile rank कितना है 48 इसका मतलब 40 percent बच्चे जो बिलो होंगे आपके आपसे कम score आया है 149 से marks कम आया है 40 percent बिलो बच्चों का क्योंकि आपका percentile कितना है आप 40 तो आप 40 percent से नीचे है और आपसे उपर 60 percent के बच्चे है आपसे नीचे 40 percent के बच्चे होंगे कितना marks आया है 149 से कम आया है 148 हो सकता है 147 हो सकता है और आपसे उपर 60 percent वाले बच्चे है वो आपसे जादा marks ला है 149.5 हो सकता है 149 हो सकता है तो यह सारा मार्क जयवोग हो सकता है ठीक है? तो आप अब आपको सब कुछ clear हो क्या होगा percentile rank क्या है, z score क्या है, t score क्या है हर कुछ ठीक है? अब अब उलोग जल्दी से एगवाई सब को recall कर लेते हैं आज क्या-क्या परे हैं तो अब लोग सबसे पहला जिसमें लोग पढ़ें कि यह touch नहीं करता है यह क्या है, यह हमारे graph को touch नहीं करेगा asymptotic होता है ठीक है? दूसरा पढ़े mean इधर होता है और इधर-इधर deviations बागता है plus 1, minus 1 plus 2, minus 2 plus 3, minus 3 फिर पढ़े, plus 1 से minus 1 का difference कितना होता है? 68. है ना? फिर plus 2 से minus 2 का कितना होता है? 95 68, 95 और 99 वार रूल पढ़ेते और plus 3 से minus 3 का कितना होता है? 99.74 ही यह पढ़ेते principal rule है ना? फिर हम लोग पढ़ेते कि mean से plus 1 की बीच में कितना value होता है? 34.13 इधर भी 34.13- फिर पढ़ेते mean से यह plus 1 और minus 2 के बीच में कितना होता है? तो 13.59 और इधर भी कितना होता है? 13.59 फिर पढ़ेते plus 2 से plus 3 के बीच में कितना होता है? तो पढ़ेते 2.14 और इधर भी minus 2 से minus 3 के बीच में कितना होता है? 2.14 इतना हम लोग देखेते clear है? फिर देखें, दोनों तरह 50-50 % होता है एड करेंगे तो 50-50 % हमको आ जाएगा ठीक है? फिर हम लोग और क्या करें? और देखें कि जो % rank हो कैसे निकलता है? हाँ पहले देखें कि standard score, relative position देखें जो उनको compare करने में help परता है कि raw score कोई मतलब का नहीं है जब तक लिए हम आरे पास कोई difference group नहीं हो तो difference group लिए हम लोग relative standing यूज करते है जिसमें हम लोग Z score, P score of % देखें x-m upon deviation बटा standard deviation निकालते हैं और उसके standard deviation से divided T कैसे निकालते हैं? 10z plus 50 करके और % rank कैसे होता है? % rank जो भी हमारा % आया है इसका मतलब उसके नीचे इतने बच्चे fall कर रहे है तो यह सारा आज हम लोग देखें है basic कभ NPC यूज करते हैं, कैसे है, क्या है, सारा कुछ ठीक है? और यह जो graph है इसको ज़़ूर याद रखना यह graph ठीक है? यह graph आपके लिए बहुत important है right? ट यह जूआय टाओ वाद पाद बच्षण वच्पैक श gratणतर यह जव़ूट झाभ झाद है आपके लिए सबस्तिस आपके इसका झापके लिए बहुत व्पाद कर दाः है अब एक चीज यहां पर और थोगा सा एड करवा देती हूं लिख लो आपनो ठीक है काम ही देगा जैसे जरुबत तो नहीं है फ्रेंड्स हम लोग अलरड़ी वह चीज शॉल्ट करेंगे तो सीख जाएंगे याद करने से कोई फाइदा नहीं लेगे फिट भी चल सीख लेते जैसे प्लस वन सिखमा है तो प्लस वन सिखमा में हम लोग क्या देखें प्लस वन सिखमा का वैल्यू कितना है इस ग्राफ को अगर देखें तो प्लस वन सिखमा का वैल्यू यहां से यहां तो कितना है 34.13 या तो कितना आएगा हमारा 84.13 राइट क्योंकि यह पुड़ा 50% है यहां से यहां तक और यह 34. अगर आपसे बोले कि नहीं तुम प्लस 2 सिग्मा का पर्सेंटाइल बताओ तो क्या करेंगे यह प्लस 2 सिग्मा का आ रहा है यहां आ रहा है यानि इसके नीची कितने बच्चे फॉल कर रहे है यह 13.59 यह 34.53 इसको जोड़ेंगे और यह 50 जोड़ेंगे तो कितना हो जागा अगर कोई बोले कि प्लस 3 सिग्मा में कितना आएगा उनको यह बताओ तो प्लस 3 सिग्मा यहां है अब इसके नीची कितने बच्चे फॉल कर रहे है इसके नीचे यह सब जुट जाएगा तो अप्रॉक्स हमारा किसके बराबर हो जाता है 99.87% के बराबर हो जाता है तो कि सबको जोड़ोगे इसमें इसी वैल्यू में आप 2.15 जोड़ो तो देखो 2.15 जोड़ोगे तो अपने आप आप आजएगा 527 जाना 527 718 729 और 99.87% आएगा समझ में आ रहा है हम लोग कैसे पर्सेंटाइल निकाले एक बाद फिर से रिकॉल करा दे ठीक है अगर हमसे कोई बोलेगा पर्सेंटाइल निकालो प्लस बन सिग्मा का तो क्या करेंगे प्लस बन सिग्मा कहां आ रहा है यहां आ रहा है इली का dio है ?ουνकि वाला वालु भी व॥्यादक लिख gevितलीक रहा है कर दिए फिर अगर हम से कोई बोले थी सिगमा का बताओ प्लस थी सिगमा का तो अगें क्या करेंगे यहां से लेके यहां तक का वैल्यू पूरा एड़ करेंगो और यह वैल्यू पचास तो ही यानि इसी में सिर्फ कीपना कर देंगे 2.15 अब मालो यह तो हो गया प्लस वन सिगमा का परसंटाइल इतना होगा एक मिनिट के लेक खुछ सोछो माइनस बंप सिगमा का परसंटाइल इसका मतलब आप बताओ इन इधार का स्कोर देखेंगे या इधर का स्कोर तो आप इधर का देखेंगे यहां कितने नीचे में fall कर रहे हैं तो अब सोचो फ्रेंग, यह total कितना था 50 राइट तो अब इसके नीचे का निकालना है तो इसके नीचे निकालना है तो हम कर सकते हैं यहां से पचास मेंचे हम इतना को घटा दे तो मेरा वैल्यू आ जाएगा कि या फिर इस पूरे पचास में ये वाला पचास का वैल्यू है ये 34.13 है हम इसमें से अगर हम घटा दे तो आप खुद देखो माइनस बन सिग्मा का कितना आजेगा 15.87 ये देखो ये दोनो वैल्यू आड कर देंगे सिफ ये दोनो वैल्यू आड कर देंगे या तो हम पचास में से क्या करेंगे टोटल पचास लेंगे और उसमें से हम ये दोनो वैल्यू को आड कर देंगे इतने पूरे वैल्यू को इस तीनो value को add कर देंगे तो हमको minus 1 sigma का निकल जाएगा कि हमको इसके नीचे का पूछा दें इसके नीचे कौन-कन से value लाई कर रहा है यह वाला लाई कर रहा है यह भी लाई कर रहा है और यह भी लाई कर रहा है तीनो को add करेंगे तो कितना आजाएगा एड करो 13.59 प्लस 2.15 प्लस 0.13 नौतिंग बाड़ा पांस 17 51678 325 और 1 तो कितना पर्षेंटायल आ गया 15.80 राइट अगर हमसे बोल दे कि नहीं आपका स्कोर माइनस 2 सिग्मा है इसके नीचे का पर्षेंटायल बता तो माइनस 2 कहा आ रहा है याँ तो आप पर्षेंटायल आप बताओ इधर का निकालोगा या इधर का निकालोगा तो इधर का निकालेंगे तो इधर का निकालने के लिए क्या यूज करेंगे किस-किस वैल्य को आड करेंगे तो सिर्फ इंदोनों को आड करेंगे तो जब सिर्फ इन दोनों को एड़ करेंगे तो बताओ कितना हैगा 2.15 plus 0.13 538, 2.28 percentile आठाए अगर बोले कि नहीं, minus 13 sigma का percentile कितना है तो minus 13 के सिर्फ इतना ही बचा तो सिर्फ 0.13 percentile बचेंगे तो समझ गए percentile करते हैं अब अगर हमको बोले कि अब इतने percentile को बताओ total number आप कितने हैं तो वो हम दो कल numericals जब सीखेंगे तो वहाँ पे सीखेंगे तो है हो कि अब आपको ये percentile निकालना असान सीख गए होगे जिसको कि आपको याद नहीं करना पड़ेगा सिर्फ ये NPC का जो value है बस उतको याद रखो percentile निकालना और कुछ निकालना आप सीख सकते हो ठीके मैं तो अगर आपको सारा explanation क्लियर हुआ होगा या कहीं भी कोई doubt नहीं होगा और कोई doubt होगा तो जरूँ पूछना comment section में पूछो या मेरे telegram channel को join कर सकते हो मैंने अपने telegram channel में सारा कुछ लिंक दिया हुआ है आपको जितना भी प्ले लिस्ट मैंने जितना भी वीडियो कराया है इन सबका links डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है साथ ही साथ मैंने आपका पूरा क्या बोलते हैं पेपर 1 और पेपर 2 का जुनव मैं आपका बुक ही उसका डिस्क्रिप्शन दिया अगर आप वो पर्चिस करना चाते हो तो आप वो उस लिंक से चाकर के पर्चिस कर सकते हुआ चिकिए अगर मैं वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करो शेयर करो सबस्क्राइब करो ठीकिए इससे मुझा मोटिवेशन मिलती है और अच्छा लगता है